Hello friends, most welcome. चलिए आज आपकी swar sandhi कंप्लीट करते हैं और swar sandhi के जो टू पार्ट्स रह गए थे, यण सन्धि और अयादि सन्धि, उसको आज हम बहुत ही सिंपल ट्रिक से आपको हम समझाएंगे और इस संधि को आज कंप्लीट करेंगे।
Familiar, get familiar. So if you don't know by now, then you should probably get familiar. Get familiar.
चलिए पहले हम समझते हैं यण सन्धि, उसके बाद हम आपको समझाएंगे अयादि सन्धि। ठीक है, यण सन्धि और अयादि सन्धि ये दोनों आपकी दीर्घ, गुण और वृद्धि इन थोड़ी डिफरेंट है इनसे। उन संधियों में आपके दीर्घ गुण में और वृद्धि संधि में उनमें यह था कि आपके प्लस से पहले अ या आ का स्वर आ रहा था, उसके बाद आपके डिफरेंट स्वर आ रहे थे। ठीक है, लेकिन आपके यण सन्धि में क्या है, इसमें अ या आ पहले नहीं आएगा, ये आप याद रखिएगा। इसमें आपका स्टार्टिंग में यानी प्लस के पहले ई या ई आ सकता है, उ या उ आ सकता है, री आ सकता है, है ना, और आगे आपके और जो संधि रही उसमें आपका ए या ऐ आ सकता है, यानी प्लस के पहले अ या आ नहीं आएगा इन दोनों संधियों में, ये आप ध्यान रखेंगे, ये डिफरेंस है इसमें। उसके बाद आपका प्लस के बाद अ या आ या कोई भी स्वर आ सकता है, लेकिन प्लस के पहले आपका अ या आ वाला स्वर इनमें नहीं आएगा इन दोनों में, ये इसकी पहचान है। ठीक है, अब देखिए इसका रूल क्या है यण सन्धि का, कि ई या ई के बाद केवल तीन सेक्शन है इसके, ई या ई के बाद कोई भी स्वर आए, अ आए, आ आए, आ आए, ई या ई आए, उ या उ या कोई भी स्वर आए, यानी ई या ई के बाद छोटी ई और बड़ी ई के बाद कोई भी स्वर आता है तो आप, आपका क्या बनता है, य बनेगा। ठीक है, आप ध्यान रखेंगे। उ या उ के बाद कोई स्वर आएगा तो आपका क्या बनेगा, व बनेगा। और अगर री के बाद कोई स्वर आएगा तो क्या बनेगा, र बनेगा, यानी य, व और र बन जाता है। ये इसकी पहचान है। कैसे, इसको आप एग्जाम्पल से बहुत ही मजेदार ट्रिक समझिए। देखिए जैसे आपका ई के बाद अ आया, प्लस के पहले क्या आया, ई। मैंने आपसे कहा था कि प्लस के पहले अ या आ इन दोनों संधियों में नहीं आएगा, ये इसकी पहचान है। प्लस के पहले अगर छोटी ई आती है, उसके बाद आपका स्वर अगर आ आता है, कोई भी स्वर आए, जैसे आपका छोटा आ आया तो आपका, आपका स्वर क्या बनेगा, य बनेगा। कैसे, अगर आप ई और आ को जोड़ के बोलेंगे तो क्या निकलेगा, ई। ई और आ को अगर आप जोड़ के बोलते हैं तो स्वर निकलता है य का, य, है ना। तो इसका मतलब ई के बाद अ आने पर हमारा य बनेगा। कैसे, जैसे आपका अति प्लस अंत है, अति में क्या है, छोटी ई है, प्लस के बाद अ है, ठीक है, तो ई और आ मिलके क्या बन गया, य, यानी कि य, अत्यंत, य आ गया, अति प्लस अंत का अत्यंत। अब देखिए अगर ई के बाद आ आता है यानी कि बड़ा स्वर आएगा तो क्या बनेगा उसका या हो जाएगा, यानी कि वो स्वर की मात्राएं य में जुड़ती जाएंगी। ई या ई के बाद कोई भी स्वर आता है तो या में उसकी मात्राएं जुड़ती हैं। कैसे? जैसे ई के बाद आ आया तो या, ई के बाद आ आया, बड़ी के बाद बड़ा आ आया तो या, तब भी या होगा। और ई के बाद अगर उ आया तो यू, यानी या तो बनना ही बनना है, है ना। और स्वर के हिसाब से उसको हम चेंज कर देंगे। अब जैसे आपका बड़ी के बाद अगर आपका आता है बड़ा उ तो क्या बना? यू। और ई के बाद अगर ए आया तो ये, ई, और बड़ी ई के बाद अगर आपका आया बड़ी ए तो क्या हो जाएगा? ये, है ना। यानी हमारा या तो बनना ही है इसमें। पहला हमारा सेक्शन जो था ई वाला वो ये है। कैसे? देखिए अति प्लस आचार, यानी अति में छोटी ई है, आचार में क्या है? बड़ा आ। ई के बाद आ आया तो या हो गया, अत्याचार, या बन गया अत्याचार। अब देवी प्लस आलय, देवी में क्या है? बड़ी ई है प्लस आ है, बड़ी ई के बाद अगर आ आया तो देव्यालय, ठीक है। अब देखिए ऊपरी प्लस उक्त, अब ई के बाद अगर उ आए, छोटा उ आए, ऊपरी में ई है, र में ई लगा हुआ है, उ, उ है, तो क्या हुआ? उपरयुक्त, यू हो गया, क्या बना? यू, उपरयुक्त, और रा मा चढ़ गया ऊपर, उपरयुक्त हो गया, है ना, यू बन गया। ऐसे ही हमारा है जैसे नदी प्लस ऊर्मी, नदी में क्या है? बड़ी ई है, ऊर्मी में क्या है? बड़ा ऊ है। अब ई के बाद अगर ऊ आया तो यू बनेगा, यानी नद्यूर्मी, यू बन गया। अब जैसे आपका ई के बाद ए आता है, प्रति प्लस एक, ई के बाद अगर ए आया तो ये प्रत्येक, ये बन गया। ऐसे ही देवी प्लस ऐश्वर्य में, देवी में क्या है? बड़ी ई है, उसके बाद क्या है? आय है, बड़ी आय है, तो क्या बनेगा? देव्यैश्वर्य, आय बन जाए, यानी कि ये क्या बना? ये देव्यैश्वर्य। सब में या बन रहा है ना। ये आपका था फर्स्ट सेक्शन। फिर आपका है सेम ऐसे ही है कि उ और ऊ के बाद कोई स्वर आए तो वह बनना है। जैसे आपके या वाले बने हैं ऐसे ही व वाले बनेंगे और ऐसे ही रा वाले बनेंगे। कैसे? जैसे आपका अगर ऊ के बाद आता है बड़ा आ तो क्या बनेगा? वा। अगर आप ऊ को आ से जोड़ के बोलेंगे व, है ना, यानी स्वर किसका निकला? वो निकल रहा है, व, व, है ना, व, यानी कि व निकल रहा है स्वर, तो हमारा व बनना है। ऊ या ऊ के बाद कोई भी स्वर आता है, जैसे अगर आपका ऊ के बाद आ आए तो वा, अगर आपका ऊ के बाद अ आए तो व, अगर आपका ऊ के बाद ए आए तो वे, अगर आपका ऊ के बाद ई आए तो वी, है ना। जैसे देखिए सु प्लस आगत है, जैसे आपका फॉर एग्जाम्पल सु में क्या है, छोटा ऊ है, फिर क्या है प्लस के बाद आ, ऊ के बाद आ आया तो वा, यानी कि वा का स्वर आ रहा है, वा स्वागत, वा बन गया यहाँ पर, है ना। अब जैसे अनु प्लस एषण, अनु में छोटा ऊ है, देन आपका अगर ए आता है स्वर, है ना, सपोज आपका अगर ए आता है तो ऊ और ए मिलकर क्या बना, वे, अन्वेषण, ठीक है। अब देखिए ऊ के बाद अगर कोई भी स्वर आता है, आ आ उ ऊ ई ई या ए आई कोई भी आता है तो वा वी वे, यानी वा तो बनना ही बनना है, और वो स्वर के हिसाब से क्या हो जाएगा, चेंज, व हो जाएगा, वा हो जाएगा, वे हो जाएगा, वी हो जाएगा, लेकिन बनना वा है स्वर, ठीक है। जैसे आपका पहले य बना था ऐसे ही व बनेगा। अब आपका ऐसे है कि थर्ड सेक्शन में री के बाद कोई स्वर आए, ठीक है, री क्या है, री से ऋषि का स्वर है, इसका आ, कोई स्वर आता है तो आपका क्या बनेगा, र बनेगा। कैसे, जैसे आपका री के बाद अगर आ आता है, बड़ा आ आएगा तो क्या बनेगा, रा। अगर री के बाद क्या आता है, छोटा आ तो र। अगर री के बाद आपका उ आता है तो रू। अगर री के बाद आपका ए आएगा तो रे, है ना। सेम वही कंडीशन है। जैसे देखिए मात्र प्लस आदेश, जैसे आपका एग्जाम्पल है, मात्र में री है, है ना, प्लस आदेश में आ है, तो क्या हो गया, री प्लस आ रा, तो मात्रादेश, रा का स्वर आ रहा है, मात्रा, रा आ रहा है, तो यानी कि हमारा रा बन जाएगा, मात्रादेश। पितृ प्लस आदेश, पित्रादेश। इस तरीके से आप केवल आपके तीन रूल्स हैं, तीन सेक्शन हैं और तीनों की सेम कंडीशन है। ई या ई के बाद कोई स्वर आए तो य बनना ही है और वो स्वर के हिसाब से चेंज हो जाएगा, या हो, ये हो, यू बने, है ना। और ऐसे ऊ या ऊ के बाद कोई स्वर आए तो व तो बनना ही है, लेकिन व के साथ जो स्वर होगा उस हिसाब से उसको बोलेंगे हम वु या वी या वे, ऐसे बोलेंगे। ऐसे ही री के बाद कोई स्वर आए तो र बनना ही है। बस ये डिफरेंस है इस संधि में कि इसमें प्लस के पहले अ या आ नहीं आना है, वो आपके बाद में आ सकते हैं। प्लस के पहले तो आपका ई ई उ ऊ या री आना है, ये ध्यान रखिएगा, जिससे आपको इस संधि की पहचान बनी रहेगी। इसलिए इसका नाम यण सन्धि है। इन रूल्स के हिसाब से कोई भी आपकी संधि होती है तो वो आपकी क्या कहलाएगी, यण सन्धि। अब आपकी रह गई है अयादि, वो और सिंपल है, चलिए उसको और फटाफट एक्सप्लेन करते हैं।
आपकी swar sandhi की लास्ट संधि क्या है? अयादि सन्धि। swar sandhi जो आपके फाइव टाइप्स हैं उसमें आपकी लास्ट है अयादि सन्धि। बहुत सिंपल है, ध्यान से सुनिए। जैसे आपके इसके आपके केवल चार रूल्स हैं, केवल आपके चार रूल्स हैं। पहला है ए के बाद, ए से एड़ी का स्वर जो होता है, ए के बाद भिन्न स्वर यानी होता है कोई भी स्वर आए, आ आए, आ आए, ई आए, उ आए, कोई भी स्वर आए, ग्यारह स्वर होते हैं। तो ए के बाद कोई भी स्वर आएगा तो आपका क्या बनेगा? आए, अ और य, आए। क्या स्वर बनेगा? आए। कैसे? जैसे आपका ने प्लस अन है, अब ने में क्या है? ए है, ठीक है, प्लस अन में अ का स्वर आ गया इसमें, तो ए और आ मिलके क्या बन गया? आए, नयन, यानी कि अ जुड़ गया न में, नयन, आय हो गया। ने प्लस अन में ने नहीं हुआ, नयन, यानी आय बन गया, आय का स्वर आया, ठीक है। अब जैसे आपका है कि आय के बाद कोई भिन्न स्वर आए, ऐसे ऐनक वाला जो आय होता है, दो मात्रा वाला स्वर होता है, उसके बाद यदि कोई भिन्न स्वर यानी कोई भी स्वर आ जाए तो अब क्या बनेगा? आय। क्या स्वर बन जाएगा? आय हो जाएगा। कैसे? गै प्लस इका, गै में आय का स्वर है, दो मात्राएं हैं, ठीक है। देन हमारा प्लस के बाद क्या है? इका, ई, ई का स्वर है, ए प्लस ई, यानी हमारा आय तो बनेगा लेकिन उसमें ई जुड़ जाएगा, गायिका, आय का स्वर आ रहा है लेकिन ई को हमने जोड़ दिया तो ई साथ में आ गया, गायिका। गै प्लस इका, गायिका। आप जैसे आपने बोला गै प्लस अन तो क्या हो जाएगा? गायन। अब गै प्लस इका है तो गायिका, ठीक है। अब आपका नेक्स्ट नेक्स्ट देखिए कि ओ का के बाद भिन्न स्वर आता है, यानी ओ से ओखली वाला जो स्वर होता है हमारा, उसके बाद हमारा अगर भिन्न स्वर यानी कोई भी स्वर आ जाए, ठीक है, तो हमारा क्या बनेगा? अव का स्वर बनेगा, अव, है ना। जैसे पो प्लस अन है, पो में ओ का स्वर है, ओ से ओखली वाला, देन हमारा प्लस के बाद अ का स्वर आया है तो ओ प्लस अ मिलके अव बन जाएगा, पवन, ठीक है। क्या बना? यहाँ पर आ जुड़ गया प में, पवन, अव का स्वर आ गया, पवन, पो प्लस अन पवन, ठीक है। अब अगर हमारा ओ का स्वर आता है, ओ से औरत वाला यानी दो मात्रा वाला स्वर आता है, देन उसके बाद प्लस हमारा कोई भिन्न स्वर कोई भी स्वर आ जाए तो हमारा क्या बन जाएगा? आव, आव का स्वर होगा। कैसे? नौ प्लस एक, नौ प्लस एक, अब ओ है, ठीक है, प्लस के पहले हमारा ओ का स्वर आ गया, देन हमारा प्लस के बाद हमारा ई का स्वर आया इसमें, ई, तो क्या बना? ओ होने से यहाँ पर आव हो जाएगा, नाविक, नौ प्लस एक नाविक, यहाँ ई होने से ई इसमें जुड़ जाएगी, नाव, नाव हो रहा है, आव का स्वर आ रहा है, नाविक, और ई जुड़ गया तो नाविक हो गया। यानी हमारे चार स्वर बनेंगे, आए, आय, अव, आव। कब बनेंगे? ए के बाद कोई स्वर आए तो आए, आय के बाद कोई स्वर आए तो आए, ओ के बाद कोई स्वर आए तो अव, और औ के बाद कोई स्वर आए तो आव। केवल ये आपके चार स्वर बनेंगे और बहुत सिंपल है। देखिए, ने प्लस अन्नयन, गे प्लस इका गायिका, पो प्लस अन पवन, नौ प्लस एक नाविक। है सिंपल। मेरे ख्याल से आपको ये पांचों संधियां दीर्घ, गुण, वृद्धि, यण और अयादि बहुत ही अच्छे से और बहुत ही सिंपल वे में समझ में आ गई होंगी। आज आपकी swar sandhi कंप्लीट हो गई है। अब आप मेरी वीडियो से इसके रूल्स को अच्छे से समझ के अपनी बुक की एक्सरसाइजेस को सॉल्व करके देखिए। अगर आपने उनको इजीली सॉल्व कर लिया, इसका मतलब आपको ये संधियां एकदम क्लियर हो गई हैं। अब आपकी केवल क्या रह गई हैं, व्यंजन संधि और विसर्ग संधि। वो मैं अपनी अगली वीडियोस में आपको एक्सप्लेन करूंगी। आज के लिए इतना ही, बाय बाय।